देखिए, ये शिगुफा है और ये शिगुफा से आगे कुछ नहीं है। लेकिन भारतीय राजनीति में एक बात तो अब स्पष्ट हो गई है कि एक धुरी के रूप में 2014 के बाद भारतीय जनता पार्टी उभरी है और एक मजबूत धुरी के रूप में, जो कि politics में नई चीज़ें, जो हम लोग न्यू politics की बात करते हैं, पारदर्शिता, गवर्नेंस, डिलीवरी और जितनी भी विपक्षी पार्टियां हैं वो किस चीज़ पे आधारित है? उनके पास विचार नहीं व्यक्ति है, चरित्र नहीं चित्र है, एक परिवार एक वंश। तो मुझे लगता है उनके पास कोई विजन नहीं है। ये सबके सब परिवारवादी, वंशवादी, भ्रष्टाचारी शक्तियां साथ में आकर के मोदी जी के खिलाफ कोई मोर्चा खड़ा करना चाहती हैं। लेकिन मुझे लगता है कि ये एक फिगमेंट ऑफ इमेजिनेशन है, ये कल्पना मात्र है, उसके बियॉन्ड कुछ भी नहीं है।
उपेंद्र कुशवाहा ने Nitish Kumar को पीएम मटेरियल कहा, लेकिन Nitish Kumar ने कहा कि उन्हें इन चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं है।
अब देखिए, उनके पार्टी का आंतरिक विषय है, अपने पार्टी के नेता को लोग सम्मानित करते हैं और करना भी चाहिए, लेकिन देश में नेतृत्व को लेकर के अभी स्पष्टता है और पिछले सात वर्षों में एक बहुत ही मजबूत नेतृत्व हमने देखा है और आने वाले वर्षों में भी Narendra Modi जी का जो डिसाइसिव लीडरशिप है, ऐसा लीडरशिप है जिस पे लगातार भारत की जनता भरोसा जता रही है। वो चौदह हो, वो उन्नीस हो, उन्नीस में तो मैं आपको स्मरण कराना चाहता हूं कि चौदह से चार करोड़ अधिक लोगों ने अपना भरोसा प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व पे जताया था। तो मुझे लगता है कि ये लोग आपस में अपने इंटरनल पार्टी की बात कर रहे हैं, लेकिन राष्ट्रीय पार्टी के रूप में एक ऐसी पार्टी जो आज सोमनाथ से लेकर सिलचर तक, कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी तक मजबूती से भारत के नागरिकों की अपेक्षाओं पर खरी उतर रही है, वो भारतीय जनता पार्टी है और आदरणीय श्री Narendra Modi जी का नेतृत्व है।
असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि संसद में पेगासस पर बहस करने से क्यों डरती है सरकार? आप क्या छिपाना चाहते हैं? हम संसद चलाने को तैयार हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं चाहते। आप केवल बीस बिल पास कराना चाहते हैं। क्या यही लोकतंत्र है? हमें अपने विचार रखने का मौका नहीं मिलना चाहिए?
अब जिस पार्टी के नाम में ही मुस्लिमीन हो, वो एक धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्र के लोकतांत्रिक होने पे टिप्पणी कर रहे हैं, इससे बड़ी विडंबना, इससे बड़ा पाखंड कुछ नहीं हो सकता है। देखिए, देश की जनता देख रही है, पूरे के पूरे मानसून सत्र में अब तक देश के टैक्स पेयर्स का लगभग डेढ़ सौ करोड़ रुपए, डेढ़ सौ करोड़ रुपए का पैसा लग चुका है और ये विपक्ष के कुछ सांसदों ने उसको बर्बाद कर दिया है। संसद का काम क्या होता है? संसद की परिभाषा क्या होती है? संसद का मतलब है देश के 135 करोड़ लोगों की आकांक्षाओं की परिलक्षी, उनका रिफ्लेक्शन, उनके एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करता हुआ एक इंस्टीट्यूशन। और जानबूझ करके कुछ 10-15 लोग, कुछ 10-15 सांसद, कभी आप मंत्री जब भाषण दे रहे होते हैं उनके हाथ से आप भाषण छीन करके फाड़ देते हैं, हवा में लहरा देते हैं। क्या यही संसदीय परंपरा है? मुझे तो ये बहुत ताजुब लगता है कि हमारे संविधान के निर्माता बाबा साहेब अंबेडकर, जिन्होंने बहुत प्रमुख भूमिका निभाई थी संविधान के निर्माण में, आज उनकी विरासत के साथ कितना बड़ा अत्याचार, कितना बड़ा अन्याय हम लोग करते हैं जब संसद में इस प्रकार के प्रेसिडेंट को सेट करते हैं।
नए कोविड, यूपी पुलिस का कहना है कि नए कोविड प्रतिबंधों के अनुसार मुहर्रम के दौरान दौरान धार्मिक जुलूसों की अनुमति नहीं दी जाएगी। उत्तर प्रदेश पुलिस ने रविवार को कोविड 19 महामारी को देखते हुए मुहर्रम के दौरान सभी प्रकार के धार्मिक जुलूसों को प्रतिबंधित करते हुए दिशा निर्देशों के नए रूप जारी किए हैं।
देखिए, उत्तर प्रदेश में जो कोविड प्रबंधन रहा है वो अति उत्तम रहा है। पिछले जैसे ही पैंडेमिक ने हमारा दरवाज़ा खटखटाया था, तब से हमने देखा है कि योगी जी ने लगातार उस दिशा में काम किया है। और जब भी ये पर्व त्यौहार की बात होती है, हमने भी कांवड़ के संदर्भ में भी देखा, कुंभ के संदर्भ में भी देखा कि भाई प्रायोरिटी क्या है, प्राथमिकता क्या है। प्राथमिकता अभी है लोगों का स्वास्थ्य, लोगों की सेफ्टी, लोगों की सिक्योरिटी। लेकिन केरल की सरकार देखिए, यही मतलब एक उल्टा उदाहरण हम सबके सामने आता है कि मीडिया में जो नैरेटिव चलता है कि भाई केरल है, टॉप स्टेट है शिक्षा में, स्वास्थ्य में, अभी देखा हम लोगों ने तुष्टीकरण करने के लिए आपने बकरीद के सेलिब्रेशन को अलाउ किया। उसके बाद आज नतीजा ये है कि पूरे देश के आधे से भी अधिक कोविड संक्रमण के मामले केरल से आ रहे हैं। तो राजनीति के लिए आप इस हद तक गिर जाएंगे कि देश के नागरिकों के स्वास्थ्य को भी ताक पे रख देंगे, ये उचित नहीं है। हमें पूरा भरोसा है, उत्तर प्रदेश की सरकार हो, केंद्र की सरकार हो, लगभग हम लोग सैंतालीस अड़तालीस करोड़ का वैक्सीनेशन का आंकड़ा टच कर चुके हैं, जो कि कहीं ज़्यादा है कई विकसित देशों से। और हम आश्वस्त हैं कि इस साल के अंत तक अपने देश के नागरिकों को कोविड के लिए एक सुरक्षा कवच प्रदान कर पाएंगे।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।